Jai Maa Dhari Devi. साथियों, आज हम दर्शन करेंगे माँ Dhari Devi का। माँ Dhari Devi जो माँ काली हैं, उत्तराखंड की व उत्तराखंड के चारों धामों की रक्षिका हैं। चार धाम आप जानते ही हैं, बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री, जमुनोत्री। Dhari Devi मंदिर उत्तराखंड वासियों की आस्था का स्थल है। यह Kaliyasod में बद्रीनाथ रोड पर रुद्रप्रयाग और श्रीनगर के बीच में है। जनश्रुति के अनुसार माँ की मूर्ति यहाँ Alaknanda नदी में बहती हुई आई और एक चट्टान के साथ रुक गई। पास के ग्रामीणों ने माँ की दिव्य वाणी सुनी और माँ के आदेश पर यहाँ माँ काली की मूर्ति की स्थापना की गई। इसीलिए माँ क्योंकि गंगा जी की धारा के साथ बहती हुई आई, Dhari Devi कहलाई। यहाँ के स्थानीय लोग मानते हैं कि माँ खुले आसमान के नीचे रहना पसंद करती है, इसलिए मूर्ति के ऊपर छत नहीं डाली जाती। माँ पर लोगों की अटूट श्रद्धा है। पुराने मंदिर को जो नदी से 20 मीटर ऊंची चट्टान पर था, दूर से ही घंटियों से पहचाना जाता था। अब नए मंदिर में भी कुछ हल्की घंटियां टंगी हैं। लोगों की मनोकामनाएं पूरी होती हैं तो लोग घंटियां चढ़ाते हैं यहाँ। यहाँ आप पूरे वर्ष माँ के दर्शन कर सकते हैं, किंतु नवरात्रों में श्रद्धालुओं की भीड़ बढ़ जाती है। माँ बुलाती है तो भक्त पहुंच जाते हैं। आस्था शुद्ध हो तो माँ बहुत ही आकर्षित करती हैं। Alaknanda hydro electric dam project के कारण पुराने स्थान से माँ की मूर्ति को उठाना पड़ा। इसी कारण श्रद्धालु मानते हैं कि Kedarnath ji में 2013 में भीषण क्षति हुई। जनवरी 2023 में सात दिन की पूजा अर्चना के बाद माँ की मूर्ति नौ साल बाद स्थायी स्थान पे नए मंदिर में जो पिलर्स पे बना है नदी के बीचों बीच स्थापित की गई है। मंदिर को लगभग 25 क्विंटल फूलों से भव्य रूप से सजाया गया। मंदिर में माँ की काले पत्थर की मूर्ति है और साथ में भैरव बाबा की मूर्ति है। कोने में एक छोटा सा शिव मंदिर है।
माता का यह स्थान श्रीमद् देवी भागवत के 108 शक्ति स्थलों में से एक है। कुछ भक्तों के अनुसार आदि गुरु शंकराचार्य जी ने अपनी उत्तराखंड यात्रा में माँ Dhari Devi की पूजा अर्चना की थी। साथियों, भारत के ऐसे शक्तिशाली स्थानों की पवित्र जानकारी के लिए please like, share and subscribe this channel. त्वमेव माता च पिता त्वमेव, त्वमेव बंधुश्च सखा त्वमेव, त्वमेव विद्या द्रविणं त्वमेव, त्वमेव सर्वं मम देव देव। जय माता भवानी, जय माँ Dhari Devi.